तो ऐसा मुख्यमंत्री जो बार बार अपने बयान बदले, उसको ये मालूम नहीं कि उसने क्या कहा है। हमारा प्रश्न है कि वो मेडिकली अनफिट है मुख्यमंत्री बने रहने के लिए, उनको इस्तीफा देना चाहिए। मान रहे हैं, उन्होंने कहा कि अगर मैंने कहा, आपने शब्द नहीं उनके सुने, तो ये तो मान रहे हैं कि उन्होंने गलती कही। नीरज जी खुद मान रहे हैं, हम आप ही के तर्क को अगर हम लें,
नहीं ये तो मुख्यमंत्री भी मान मान रहे हैं कि उन्होंने गलती
मान रहे हैं, उन्होंने कहा कि अगर मैंने कहा, आपने शब्द नहीं उनके सुने। देखिए, हम महिलाओं का अपमान किया है और उन्होंने किन महिलाओं के बारे में बात की? गरीब महिलाओं के बारे में, अति पिछड़ा दलित महिलाओं के बारे में। ऐसे मुख्यमंत्री को हम काम नहीं करने देंगे जब तक वो अनकंडीशनल अपॉलोजी ना दें।
नमस्कार, आप देख रहे हैं ek news 24 और मैं हूं आपके साथ श्वेता मिश्रा। बिहार के मुख्यमंत्री Nitish कुमार ने जो कल सदन में जिस तरीके का बयान दिया है वह बिल्कुल भी सही नहीं है और आपको बता दूं कि अब सियासत उस पर गरमाई हुई है। वहीं बीजेपी के तमाम नेता और विधायक इस पर पलटवार कर रहे हैं। वहीं अब बीजेपी के MLC Devesh Kumar ने इसको लेकर भी बड़ी बात कह दी है। उनका साफ तौर पर कहना है कि बिहार के मुख्यमंत्री Nitish कुमार ने माफी तो मांग लिया है, लेकिन उनकी बातों से लग नहीं रहा है कि वो अभी भी माफी मांगे हैं। दरअसल उन्होंने साफ तौर पर बिहार के मुख्यमंत्री Nitish कुमार को पलटू राम कह दिया है। बाकी इस पूरे मामले पर बीजेपी के MLC Devesh कुमार का क्या कुछ कहना है, आप उनकी बातों को सुनिए।
तो ये तो मान रहे हैं कि उन्होंने गलती कही, नीरज जी खुद मान रहे हैं, हम आप ही के तर्क को अगर हम लें,
नहीं ये तो मुख्यमंत्री भी मान मान रहे हैं कि उन्होंने गलती करी।
मान रहे हैं, उन्होंने कहा कि अगर मैंने कहा, आपने शब्द नहीं उनके सुने और उनको आज सवेरे एहसास हुआ कि उन्होंने गलत कहा है। और विधान परिषद में तो उन्होंने कहा कि मैंने ऐसे कुछ गलत भी नहीं कहा है। आप रिकॉर्डिंग प्रोसीडिंग्स आप निकाल के देखिए। तो ऐसा मुख्यमंत्री जो बार बार अपने बयान बदले, उसको ये मालूम नहीं कि उसने क्या कहा है। हमारा प्रश्न है कि वो मेडिकली अनफिट है मुख्यमंत्री बने रहने के लिए, उनको इस्तीफा देना चाहिए।
आगे क्या स्ट्रेटेजी होगी? कल रिजर्वेशन पे बिल ला रही है सरकार।
हम देखिए, हम महिलाओं का अपमान किया है और उन्होंने किन महिलाओं के बारे में बात की? गरीब महिलाओं के बारे में, अति पिछड़ा दलित महिलाओं के बारे में। ऐसे मुख्यमंत्री को हम काम नहीं करने देंगे जब तक वो अनकंडीशनल अपॉलोजी ना दें।
तो जैसा कि देवेश कुमार का साफ तौर पर कहना है कि कल जिस तरीके से बिहार के मुख्यमंत्री Nitish कुमार ने सदन में जो बयान दिया है वह बिल्कुल भी सही नहीं है और इससे स्पष्ट है कि बिहार के मुख्यमंत्री Nitish कुमार की मानसिक स्थिति बिल्कुल भी ठीक नहीं है, तो उनका मेडिकल जांच करवाया जाए, उसके बाद ही उनको कुर्सी पर बैठाया जाए। बाकी इस खबर में बस इतना ही। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे ek news 24। अगर आप ये वीडियो हमारे Facebook पेज पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो कीजिए और अगर यही वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।